में हैदराबाद से चुनाव जीतकर खाता खोलने का काम किया था और 2014 तक हम लोग कहीं चुनाव बाहर विधानसभा का नहीं लड़ते थे। 2014 से तक हम सिर्फ आंध्र प्रदेश और अब तेलंगाना तक हम सीमित थे, हम कहीं विधानसभा का चुनाव नहीं लड़ते थे। और 2014 से जब हमारी पार्टी बाहर चुनाव लड़ने निकली तो इस समय जो आज का टॉपिक है, मौजू है गुजरात म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का इलेक्शन, वहाँ पे हमारे चुनाव लड़ने से, हमारे इलेक्शन लड़ने से सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम कांग्रेस को हो रही है। तो आज गुजरात हम कांग्रेस, चूंकि हमारा सवाल कांग्रेस से इसलिए है कि आज़ादी के बाद से लगातार इस देश के मुसलमानों ने कांग्रेस को अपनी पार्टी माना, उनके नेताओं को नेता माना, वोट दिया। तो हम सवाल भी तो कांग्रेस से ही करेंगे। हम भारतीय जनता पार्टी से सवाल, भारतीय जनता पार्टी को वजूद में लाने वाली तो सन 85 के दशक में कांग्रेस ही है। उनके अपने दो मौजूदा सांसदों से इस्तीफा दिला के कांग्रेस ने ही उनको अपनी पार्टी से लोकसभा में चुनाव, उपचुनाव में जितवा के उनकी बुनियाद रखने वाली कांग्रेस पार्टी ही है जो आज भाजपा आरएसएस के नाम पे जो इतना हो हल्ला कर रही है, उसकी बुनियाद किसने डाली? उसकी बुनियाद तो कांग्रेस ने डाली। तो अभी एक वीडियो वायरल हुआ है कि गुजरात के इलेक्शन में कहते हैं कि कांग्रेस कह रही है कि भारतीय जनता पार्टी जीत जाए, लेकिन AIMIM का कोई कैंडिडेट कॉरपोरेशन इलेक्शन में ना जीते, क्योंकि वहां हमारा भारतीय ट्राइबल पार्टी जिसके 182 के असेंबली में 2 एमएलए है और पूरे 182 के असेंबली है, 26 लोकसभा में 26 पे भारतीय जनता पार्टी, वहां कांग्रेस जो लोकसभा 2019 में इलेक्शन में हरा नहीं पाई। और 182 में इकलौता मुस्लिम एमएलए है और 2 भारतीय ट्राइबल पार्टी के एमएलए है। तो आज जो कांग्रेस सन आज़ादी के बाद इस देश में कांग्रेस लगभग 60 साल हुकूमत की और कांग्रेस ने 60 साल की हुकूमत में 4600 दंगे और माइनॉरिटी मुसलमानों के इलाकों में school, college, inter college, degree college, medical college बजाय स्कूल, चौकी, थाना, कोतवाली खुलवाने का ज़्यादा काम किया। 60 सालों में कांग्रेस ने मुसलमानों को ये दिया। 22 दिसंबर 1949 को तत्कालीन प्राइम मिनिस्टर पंडित नेहरू ने बाबरी मस्जिद का ताला खुलवाने का काम किया। 1 फरवरी 1986 को राम जन्मभूमि के शिलान्यास का काम। हम कांग्रेसियों से सवाल कर रहे हैं कि 1 फरवरी 1986 को राजीव गांधी ने और 6 दिसंबर 1992 को पीवी नरसिम्हा राव ने बाबरी मस्जिद की शहादत में कौन प्रधानमंत्री था? केंद्र में किसकी सरकार थी? केंद्र में किसकी सरकार थी और किसके किसके हुकूमत में ये तीनों कांड हुए? ये तीनों वारदात कांग्रेस के हुकूमत में हुए और कांग्रेस की हुकूमत में पूरे हिंदुस्तान में जहां जहां कांग्रेस शासन में थी वहां चाहे बिहार के भागलपुर का दंगा हो, मेरठ का मलियाना हो, मेरठ का हाशिमपुरा हो, तमाम जो बड़े बड़े दंगे हुए इस देश में, हिंदुस्तान में मुसलमानों हिंदुओं के बीच में, दौरे इख्तिदार कांग्रेस में हुए। और 46 आज 60 सालों में जो शासन के बाद आज कांग्रेस जो गुजरात में हमारे चुनाव, हमारी पार्टी, हमारी क्यादत को खत्म करने के लिए यहां तक कह रही है कि भारतीय जनता पार्टी पार्षद के इलेक्शन में म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के इलेक्शन में जीत जाए, लेकिन AIMIM ना जीते। AIMIM के लड़ने से इतनी तकलीफ है। और इसी कांग्रेस की वजह से असम में AIUDF के बदरुद्दीन अजमल साहब ने ऑफर दिया था 2016 में, आइए हम आप मिलकर इलेक्शन लड़ें। कांग्रेस को ऑफर दिया, हम आप मिलकर अलायंस करके लड़े, नहीं तो यहाँ भारतीय जनता पार्टी आ जाएगी। बदरुद्दीन अजमल साहब ने कहा अगर हम आप मिलकर लड़ेंगे तो यहाँ भारतीय जनता पार्टी को रोक सकते हैं, असम में भाजपा की सरकार। लेकिन कांग्रेस को एक मुसलमान मुख्यमंत्री के उनको ये शर्त थी कि आपको 15 साल हमने समर्थन दिया और इस बार मुसलमान मुख्यमंत्री को कैंडिडेट करके बदरुद्दीन अजमल साहब AIUDF के, जिनके 17 MLA थे, उन्होंने शर्त रखी कि एक मुसलमान के MLA मुख्यमंत्री कैंडिडेट अनाउंस करके हम चुनाव लड़े। लेकिन कांग्रेस को मुस्लिम क़यादत, मुस्लिम लीडरशिप की जरूरत नहीं, सिर्फ वोट की जरूरत थी। अलग चुनाव लड़ गए, दोनों का वोट परसेंटेज एक कर लिया जाए तो भारतीय जनता पार्टी से कहीं दोनों का वोट बैंक ज्यादा वोट परसेंटेज शेयर था। अगर मिलकर लड़ते तो वहां भारतीय जनता पार्टी सरकार में नहीं आ पाती। लेकिन कांग्रेस को मुस्लिम क़यादत, लीडरशिप पार्टी, एक इसका पुराना एग्जाम्पल और है, सन 1958 में 2 मार्च 1958 को मरहूम अब्दुल वाहिद ओवैसी साहब ने जब इसकी बुनियाद रखी तो उस समय केंद्र में कांग्रेस की सरकार थी। उन्होंने पार्टी को अपने पार्टी में विलय करने के लिए, खत्म करने के लिए मेयर का, केंद्र में मंत्री, तमाम तरह के प्रलोभन दिए, लेकिन वो नहीं माने, अपनी पार्टी का विलय उन्होंने नहीं किया। तो कांग्रेस ने उनको एक फर्जी मुकदमे में जेल में डाल दिया। एक डेढ़ साल के बाद करीब मुकदमे से छूट के आए तो उन्होंने अपनी पार्टी को पहली बार बल्दिया नगर निगम म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के इलेक्शन में जिताया। हम 29 सीटों पर चुनाव लड़े, हम करीब 19 हमारे पार्षद जीत के चले आए। ये हमारी पहली कामयाबी, यही हमारी पहली बुनियाद थी। इसलिए हम पार्षद के चुनाव को, हमारे पार्षद जब चुनाव जीतते हैं तो हमारी पार्टी के सुप्रीमो माननीय बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब हमारे हर पार्षद को हैदराबाद बुला के सम्मानित करते। उत्तर प्रदेश में जब शौकत अली साहब के नेतृत्व में हम लोग 2017 का 78 सीटों पर पार्षद का चुनाव लड़ा तो हमारे 32 पार्षद चुनाव जीत के चले आए थे। हमने फिरोजाबाद मेयर सेकंड पोल के इलाहाबाद से 28 साल के इलाहाबाद से 28 साल से जो समाजवादी पार्टी के पार्षद थे, हम लोगों ने उनको हरा के इतिहास रच के हमने खाता खोलने का काम किया था। हमारे 32 और मेयर में हम सेकंड, और डासना गाजियाबाद से चेयरमैन भी हम चुनाव जीते। हमारे सारे कैंडिडेटों को बुलाकर हैदराबाद में सम्मानित किया गया। इसलिए हमारा ये पार्षद के चुनाव को, चूंकि हम छोटे छोटे चुनाव जीतने के हमारी पार्टी छोटे चुनाव को इसलिए महत्व देती है क्योंकि छोटी चुनाव ही बड़े चुनाव जीतने की बुनियाद होती है। तो हमारे पार्टी का जो मैनिफेस्टो है, हमारा जो भी एजेंडा, हम छोटे चुनाव को बड़ा इंपॉर्टेंट देते हैं। हम हर छोटे चुनाव को बड़ा इंपॉर्टेंट होकर लड़ते हैं। अगर हम जब पार्षद जीतेंगे, हम जब जिला पंचायत जीतेंगे, ब्लॉक प्रमुख जीतेंगे, आज उसी बुनियाद पे हमारी पार्टी पूरे हिंदुस्तान में 18-18 स्टेट में हमारी यूनिट लॉन्च हो गई, मजबूती से काम कर रही है। वहां की जितनी रीजनल पार्टियां हैं जो सरकार में रही भी, विपक्ष में रही, चाहे बीटीपी हो, राजस्थान में बीटीपी के समर्थन से वहां सरकार चल रही है, गुजरात में बीटीपी के 2 विधायक हैं, उत्तर प्रदेश में भागीदारी संकल्प मोर्चा बना था, बिहार में 6 पार्टियों को उपेंद्र कुशवाहा जी के नेतृत्व में 6 पार्टियों, जिसमें बहुजन समाज पार्टी राष्ट्रीय स्तर की पार्टी, उस गठबंधन में हमको जगह मिला और हम लोगों ने 5 एमएलए भी जिताया। तो हम गुजरात के मसले से ये कहना चाहते हैं कि पूरे दलितों, कांग्रेस का जो वोट बैंक था, आजादी के बाद जो कांग्रेस का वोट बैंक था वो दलित, मुसलमान और ब्राह्मण था। ब्राह्मण भारतीय जनता पार्टी में शिफ्ट कर गया, बहुजन समाज भी जहां विकल्प देखा, कहीं बहुजन समाज पार्टी के नाम पे, जहां विकल्प नहीं मिला वह कांग्रेस को वोटिंग करता था। लेकिन अब जब क्षेत्रीय पार्टियां बहुजन समाज की तरह तमाम जो क्षेत्रीय दल आ गए, अब बहुजन समाज वहां विकल्प में, तो कांग्रेस का जो वोट बैंक है, कांग्रेस का जो वोट बैंक है एक तरह से खत्म हो गया। अब जो मुसलमान मजबूरी में जो कांग्रेस के विकल्प के अभाव में इनको वोट देता था, अब AIMIM के साथ साथ जो बड़ी बड़ी पार्टियां हमसे गठबंधन कर रही हैं, अब कांग्रेस में एक बेचैनी हो गई है कांग्रेस के पास कि उसका वजूद खो रहा, उसकी जमीन खो रही है। गुजरात में आज म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन को जो 21 को और 28 को जो 2 फेस में पोलिंग है, AIMIM इतनी मजबूती से चुनाव लड़ रही है। हमारे वहां हर स्टार प्रचारक, हमारा विधायक, पूर्व विधायक, पूर्व प्रदेश अध्यक्ष, सांसद, हमारे तमाम पार्टी के नेता वहां लगे हुए हैं। अब आप इसी से अंदाज लगा लीजिए, ये जो कांग्रेस जो कहती थी भारतीय जनता पार्टी की हम बी टीम है, बी टीम है, आप ये बताओ, आप ये बताइए कि अगर हम भारतीय जनता पार्टी के, हमको तो कांग्रेस के, हम तमाम डिबेट में जब बैठे थे तो कांग्रेस वालों ने, जब एंकर ने हमसे सवाल किया कि आप लोग बीजेपी के अनदर प्रॉक्सी एक और बी टीम है, सी टीम है, तो हमने ये उनका जवाब दिया कि अमित शाह जी इस देश के होम मिनिस्टर, जेपी नड्डा जी एक राष्ट्रीय पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष, स्मृति ईरानी जी।